आशा करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है सिद्धांत अग्निहोत्री, StudyIQ पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज हम बात करेंगे एक सुपर हीरो की, Sir nicholas Winton की आज हम बात करने वाले हैं। इनकी कहानी जब मैंने पढ़ी, जब इनके ऊपर डॉक्यूमेंट्रीज देखी, तो मैं बहुत ज़्यादा इमोशनल हो गया था, क्योंकि इन्होंने जो काम किया है वो वाकई में भगवान के बंदे हैं, मैसेंजर ऑफ गॉड। अगर हम ऐसे लोगों को मैसेंजर ऑफ गॉड कहें तो बिल्कुल सही होगा। स्वामी विवेकानंद ने बोला था ना कि इंसान की सेवा सबसे बड़ा धर्म है। nicholas winton की बात करें तो इन्होंने ज्यूइश चिल्ड्रंस को बचाया, यहूदी बच्चे 670 बच्चों को इन्होंने हिटलर से बचाया, लेके आइए ब्रिटेन, वहां पे रखा, वरना सबके सब मार दिए जाते। 6 साल, 7 साल, 8 साल के बच्चे। बहुत सारे ऐसे हीरोज हैं, आपने ऑस्कर शिंडलर का नाम सुना होगा, 1200 यहूदियों को बचाया उन्होंने। जब ज्यूइश holocaust चल रहा था, इधर हिटलर पागलों की तरह यहूदियों को मार रहा था, जिप्सीज को मार रहा था। ये सब मैंने कवर किया है हिटलर पे और world war ii पे और जेनोसाइड, अगर सबको मिला दें पूरे 1939 से लेकर 1945 कम से कम मैंने 30 से 35 लेक्चर्स लिए हैं, वो सब अवेलेबल है। तो शिंडलर लिस्ट मूवी आप जरूर देखिएगा, उसमें ऑस्कर शिंडलर की कहानी बताई है, एक बेहतरीन स्टीवन स्पीलबर्ग की मूवी। मैं जब भी, अ, ज्यूइश holocaust की बात करता हूं तो हमेशा उस मूवी का रेफरेंस देता हूं। तो आज हम बात करेंगे Sir nicholas Winton की। इनकी कहानी सुन के आप भी इमोशनल हो जाएंगे, जो इन्होंने काम किया, कमाल का काम वाकई में। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। सिर अंडरस्कोर रिकनेक्ट मेरा फेसबुक पेज है, सिद्धांत अग्निहोत्री के नाम से मेरी फेसबुक प्रोफाइल है। दोनों ही जगह पर की पीडीएफ ले सकते हैं, सवाल भी पूछ सकते हैं। यूपीएससी के लिए कोर्स आते हैं हमारे, और आप इसको StudyIQ से बुक कर सकते हैं। StudyIQ का ऐप आप डाउनलोड करिए या फिर वेबसाइट विजिट करिए, वहां पे यूपीएससी के स्मार्ट कोर्स हमने बनाए हैं। आप इसको ईएमआई पे ले सकते हैं। ये 20 जून तक, डेट जो है वो 20 जून तक हो गई है। उसके बाद ट्विटर पे मैं आ गया हूं, ये रही मेरी आईडी, मैं यहाँ पे लेक्चर की अपडेट्स देता रहता हूं। तो देखिए, सबसे पहले हम फटाक से देख लेते हैं विंटन कौन थे। ये भी ज्यूइश थे, ठीक है, ये भी यहूदी थे, ज्यू थे ये। 19 मई 1909 में इनका जन्म हुआ, लंदन में जन्म हुआ इनका, ब्रिटेन में जन्मे थे ये, इंग्लैंड में जन्मे। तो इनके पिताजी रुडोल्फ वर्थीम जो कि एक बैंक मैनेजर थे, और इनकी जो माताजी थी वो थी बारबरा। आपको बता दूं कि, अ, ये खुद भी मर्चेंट बैंकर थे, ठीक है, मर्चेंट बैंकिंग मतलब इन्वेस्टमेंट बैंकर थे। विंटन की बात करें, nicholas winton की बात करें तो बहुत अच्छा खासा इन्होंने पैसा कमाया, बहुत पैसे वाले थे और बड़ी मेहनत का इनका पैसा था। लेकिन जब इनको पता चला कि यहूदियों को मेरी जरूरत है, तो इन्होंने अपना सारा पैसा इस काम में लगा दिया। बिल्कुल झिझके नहीं है अच्छाई का काम करने से।
तो दोस्तों ऐसा है, इन्होंने अपनी शुरुआती पढ़ाई जो है वो स्टो स्कूल से की और उसके बाद इन्होंने अपनी फिर हायर एजुकेशन ली और फिर इन्होंने बहुत सारे बैंक्स के लिए काम किया। ठीक है, अब आपको पता है कि 1929 में ग्रेट डिप्रेशन आया था, उसके बाद फिर थोड़ी बहुत जो न्यू डील पॉलिसी द रूजवेल्ट लेके आया था वो तो खैर अमेरिका के लिए थी, लेकिन ग्रेट ग्रेट डिप्रेशन से पूरी दुनिया प्रभावित थी। इंग्लैंड में भी काफी प्रभाव पड़ा था, लेकिन इतना नहीं। विंटॉन ने इन्वेस्टमेंट बैंकिंग की, ठीक है, और खूब पैसा कमाया, है ना, बहुत ज्यादा पैसा। इनका जो बॉस था वो उसको खाली पैसा ही दिखाई देता था, जिस फर्म में ये काम करते थे सिर्फ और सिर्फ पैसा दिखाई देता था, ठीक है। और विंटॉन जो है अपने बॉस के लिए काम करते थे, कंपनी के लिए काम करते थे, बैंक्स के लिए इन्होंने बहुत सारे बैंक्स के लिए इन्होंने काम किया था, वो सारा एक्सपीरियंस इन्होंने लगाया और खूब पैसा कमाया। समझ रहे हैं। अब कहानी शुरू होती है 1938 से, है ना। अब हम थोड़ा सा बैकग्राउंड समझ लेते हैं। देखिए, विंटॉन जो थे वो एक ह्यूमनिस्ट थे, एक सोशलिस्ट थे, ठीक है। विंटॉन के जो दोस्त थे, है ना, एक मार्टिन ब्लेक, इन्होंने विंटॉन की जिंदगी बदल दी। कैसे? क्या हुआ था कि देखिए, हिटलर 1933 में आ गया था, इसकी नेजी पार्टी आ गई थी, और फिर छह साल ने इसके इसने पूरे जर्मनी का कबाड़ा कर दिया। कबाड़ा इन द सेंस की जर्मनी की आर्मी तो बहुत ज्यादा बढ़ा दी, मतलब काफी ज्यादा ताकत दे दी, लेकिन जो माइनॉरिटी में थे, जिनको ये प्योर ब्लड नहीं मानता था, जैसे जिप्सीज, ज्यूज, उनके लिए काल बन के आया। न्यूरेमबर्ग लॉज है, न्यूरेमबर्ग लॉज पे मेरा पूरा सेपरेट लेक्चर है। रेशियल सेग्रीगेशन इसने शुरू कर दिया, ठीक है ना, कि रेस के हिसाब से यहूदियों को अलग करो। धीमे धीमे करके यहूदियों का बिजनेस बंद करवा दिए, यहूदियों को बिल्कुल अलग करवा दिया, इनकी दुकानों पे अटैक्स करवाए, फैमिली को उठा के जेल में बंद कर दिया, और बहुत ज्यादा दिक्कत। लेकिन दोस्तों सबसे बड़ी बात, सबसे खतरनाक इवेंट जो माना जाता है वो है नवंबर 1938, 10 नवंबर 1938, the night of the broken glass, Kristallnacht भी बोला जाता है, the night of the broken glass. इसमें क्या था, 10 नवंबर बेसिकली यहूदियों पे ये डायरेक्ट अटैक था, ठीक है। यहूदियों की दुकानें जला दी गई, इनकी फैमिलीज पे अटैक हुआ, जो इनकी पुलिस थी एसएस, ठीक है, उन्होंने फैमिलीज पे अटैक किया और बहुत बुरी हालत की। जहां यहूदी मिले उनको पकड़ पकड़ के मारा, और यह साफ हो गया था कि अब ज्यूज के लिए बचने का कोई रास्ता नहीं है। जो फैमिलीज है, जो ज्यूइश फैमिलीज रह रही थी, ठीक है, जर्मनी में, अब वो गई काम से। ये बिल्कुल लास्ट जो साइन था वो यही था, ठीक है। जो night of the broken glass एक बहुत ही अनफॉर्चुनेट इवेंट है, ये मैंने कवर किया है दोस्तों, आप देखिएगा हिटलर की जो बायोग्राफी मैंने रिव्यू किया, राइज ऑफ हिटलर, उसमें मैंने कवर किया है, समझ गए। तो ये चीज है। अब यहां पे हिटलर ने पूरा डिसाइड कर लिया है, ठीक है, हिटलर ने पूरी तरीके से यह डिसाइड कर लिया है कि मुझे तो यूरोप को जीतना है, लेकिन हिटलर ने किसी को बताया नहीं। नेवल चेंबरलेन जो है, नेविल चेंबरलेन जो उस समय प्राइम मिनिस्टर थे उन्नीस सौ अड़तीस में ब्रिटेन के, वो हिटलर के सामने सर झुका के आ गए, म्यूनिच एग्रीमेंट करके आ गए, ठीक है। म्यूनिच एग्रीमेंट करके आए कि यूरोप में पीस बना रहे, और इधर हिटलर ने बहुत सारी टेरिटरीज ले ली और हिटलर ने बोला हम हमला नहीं करेंगे, लेकिन हिटलर बहुत बड़ा धोखेबाज था, सर झुका के बेसिकली आ गए नेवर चैम्बरलेन हिटलर के सामने। और जब ब्रिटेन आए तो पेपर लेके लहरा रहे हैं कि देखो हमने पीस एग्रीमेंट साइन कर लिया, हिटलर हमला नहीं करने वाला, लेकिन ऐसा हुआ नहीं। अब दोस्तों nicholas winton यहां पे कैसे फिट होते हैं। हिटलर ने अपनी पूरी आर्मी जो है ऑर्गेनाइज कर ली थी स्पेनिश सिविल वॉर में, एक तरीके से वो रिहर्सल भी था, ठीक है। अपनी आर्मी को स्पेनिश सिविल वॉर में लगा के हिटलर को यह मालूम चल गया था कि मेरी आर्मी अब युद्ध के लिए तैयार है, समझ रहे हैं। तो अब दोस्तों बस वक्त, वक्त गिन रहा था हिटलर, सही वक्त आने पे मैं अटैक कर दूंगा, ठीक है। अब हम यहां देख रहे हैं कि हिटलर के पास सब कुछ है, है ना, बस उसको अटैक करना है। और यहां पे यहूदियों के लिए बहुत बड़ी प्रॉब्लम है, उनकी फैमिलीज के लिए बहुत बड़ी प्रॉब्लम है, उनके सारे बिजनेस को छीन लिया गया और अब यहूदियों को साफ करने की तैयारी है। हिटलर जहां जहां जाएगा यहूदियों को मारेगा, सिंपल सी बात है। अब nicholas winton 1938 में, 1938 में खूब बढ़िया पैसा स्विट्जरलैंड जाने वाले थे। अभी तक 1938 में यह नहीं पता है कि हिटलर अटैक कर देगा, हिटलर को पता है ना, लेकिन बाकी लोगों का कयास तो है कि हाँ हिटलर अटैक करेगा, world war ii शुरू हो सकता है, लेकिन पूरी तरीके से नहीं पता, क्योंकि नेवर चैम्बरलेन म्यूनिच एग्रीमेंट तो करके आई थे, तो लोगों को लग ही रहा था कि पीस ट्रीटी तो साइन हो ही गई है, तो शायद वॉर ना हो, ठीक है। तो इधर क्या है, nicholas winton जो हैं वो स्विट्जरलैंड जा रहे थे अपनी छुट्टियां मनाने के लिए, समझ रहे हैं। और बहुत ही खूबसूरत समय था, क्रिसमस 1938 से थोड़ा सा पहले, बहुत ही सुहावना मौसम। स्विट्जरलैंड तो वैसे ही बहुत ज्यादा खूबसूरत है, दुनिया में सबसे खूबसूरत जगह स्विट्जरलैंड। एल्प्स, एल्प्स की खूबसूरत पहाड़ियां वहां पे आपको मिलेंगी, एल्प्स माउंटेन श्रृंखला जो है, मतलब पहाड़ी श्रृंखला, वहां जाने वाले थे। लेकिन तभी जिस दोस्त के साथ जाने वाले थे, मार्टिन ब्लेक, ये एक सोशलिस्ट था, इसका फोन आता है nicholas winton को और बोलते हैं कि यार छुट्टी पे मैं नहीं जा पाऊंगा, तुम्हारे साथ स्विट्जरलैंड में नहीं जा पाऊंगा क्योंकि मुझे कोई बहुत जरूरी काम करना है। तो nicholas winton बताते हैं कि, पूछते हैं कि क्या हुआ, क्यों नहीं जा पाओगे। तब मार्टिन ब्लेक बताते हैं कि देखो यार बहुत बड़ी गड़बड़ होने वाली है। nicholas winton बोलते हैं क्या गड़बड़ होने वाली है। nicholas winton को पता चलता है, nicholas winton को पता चलता है कि हिटलर जो है उसने बाकायदा पूरी प्लानिंग कर ली है, हिटलर पूरे यूरोप को जीतेगा, एक्सपैंड करने वाला है और यहूदियों को मारने वाला है। ये बिल्कुल पॉसिबल, 110% पॉसिबिलिटी। अब यहां पे nicholas winton के हाथ पांव फूल गए कि अब क्या करें। उस समय चेकोस्लोवाकिया लगभग लगभग हिटलर के ही कब्जे में आ गया था 1938 तक, ठीक है। चेकोस्लोवाकिया की कैपिटल है प्राग, ठीक है। तो अब ऐसा है कि nicholas winton को जब ये पता चला कि हिटलर एक्सपैंड करेगा तो बहुत बड़ी प्रॉब्लम हो जाएगी, तो nicholas winton ने एक प्लान बनाया, ठीक है, कि मैं फैमिलीज को तो चलो ठीक है बचा नहीं सकता, लेकिन मैं बच्चों को जरूर बचा सकता हूं, ठीक है। और nicholas winton जब पराग में थे, पराग गए इसके बाद, ठीक है, जैसे ही ये चीज इनको पता चली पराग गए, चेकोस्लोवाकिया गए, वहां पे पेरेंट्स की लाइन लगने लगी, है ना, कि हमारे बच्चों को बचा लीजिए किसी तरीके से, हमारे बच्चों को, यहूदी थे सबके सब, ज्यादातर यहूदी थे, ज्यूइश थे 99%, हमारे बच्चों को आप बचा लीजिए, हम आपके हाथ जोड़ते हैं, ठीक है। तो nicholas winton ने जब ये सारी चीज सुनी तो इनका दिल पसीजा, और एक ह्यूमैनिस्ट तो थे ही। अब इधर इनके बॉस बोल रहे हैं कि काम पे वापस आओ, ठीक है, लेकिन nicholas winton अपने काम धाम छोड़ के इस सारी चीजों पे लग गए। अब nicholas winton ने एक पूरा का पूरा प्लान बनाया, लेकिन ये प्लान किसी को पता नहीं चलना चाहिए। सबसे पहले nicholas winton ने लेटर्स लिखने शुरू किए, ठीक है, लेटर्स लिखने, अमेरिका को लेटर लिखे, यूरोप के हर देश को लेटर लिखे कि हमको यहूदियों को बचाना है, यहूदियों के बच्चों को बचाना है। अमेरिकन एम्बेसी से जवाब आया कि हम नहीं कर सकते, लेकिन nicholas winton को यह जवाब आया कि हम इस चीज में आपका साथ नहीं दे सकते। nicholas winton को पूरा पता था कि खतरा बहुत ज्यादा है, हिटलर यहूदियों को नहीं छोड़ेगा, बच्चों को मार डालेगा, तो बच्चों को बचाना बहुत ही ज्यादा जरूरी है, इनकी जान खतरे में है। तो यहां पे nicholas winton ने क्या किया, लेटर्स लिखते गए, लेटर्स लिखते गए, लेकिन किसी का जवाब नहीं आया। सिर्फ इनकी खुद की कंट्री ब्रिटेन ने हेल्प की, ब्रिटेन ने हेल्प की। और nicholas winton ने फिर यह देखा, बाकायदा यहां पर रिफ्यूजी कमेटी बनाई गई, रिफ्यूजी कमेटी फॉर चिल्ड्रन। चार पांच महीने तक ये बिल्कुल लग गए। और इधर जब ये पराग में थे तो बाकायदा ये रजिस्ट्रेशन करवाते थे, ठीक है, पेरेंट्स जो हैं वो आके रजिस्ट्रेशन करवाते थे और अपने बच्चों के नाम देते थे कि आप मेरे बच्चे को यहां से निकाल के ले जाइए, ठीक है। आप सोचिए ये जो बच्चे थे ना बड़े छोटे थे, छह साल का था कोई, तीन साल का था कोई, आठ साल का था कोई, सात साल का था कोई, ठीक है। तो ये पेरेंट्स के लिए बहुत ही ज्यादा एक कहते हैं कि बड़ा मुश्किल ये पल था, ये क्षण था, क्योंकि देखिए बच्चे जो हैं तो इतने छोटे है ना, और कैसे इतने छोटे बच्चे अपने पेरेंट्स से अलग हो जाए, ठीक है। अब करना तो था ही क्योंकि और कोई चारा नहीं था, वरना हिटलर मार देता। तो यहां पे nicholas winton ने रजिस्ट्रेशन करना शुरू किया। और वैसे तो आपको बता दूं कि पूरा प्रोग्राम था बाकायदा, ठीक है, जिसको kindertransport बोला गया, बच्चों को ट्रांसपोर्ट करना। अगर इन टोटल देखें तो बहुत सारी ऐसी संस्थाएं काम कर रही थी जो स्टूडेंट से बच्चों को लेके जा रही थी, मतलब बच्चों को निकाल के लेके जा रही थी, ट्रांसपोर्ट कर रही थी बेसिकली सेफ जगह पे, ठीक है। तो लगभग दस हजार बच्चों को बताया बचाया गया जब तक world war ii शुरू नहीं हो गया। एक बार world war ii शुरू हुआ सितंबर 1939 में, तब आप कुछ नहीं कर सकते, ठीक है। लेकिन world war ii से पहले कोई स्वीडन में जा रहा है, कोई नीदरलैंड में जा रहा है, क्यों? ताकि बच्चों को बचाया जा सके। फिर जब एक देश का कोटा फुल हो जाता था, मतलब एक देश है जैसे नीदरलैंड है, ठीक है, अब वहां पे बहुत सारे बच्चे आ गए, तो नीदरलैंड बोल देता था कि बस अब बहुत हो गया, अब इससे ज्यादा बच्चे हम नहीं ले सकते। तो इस तरीके से था। तो यहां पे nicholas winton जो है वो बाकायदा रजिस्टर करने लगे और रजिस्ट्रेशन करने लगे। और nicholas winton जो है चेकोस्लोवाकिया से बच्चों को उठा के अपने यहाँ लेके आने, अपने यहाँ लेके आने वाले थे। लेकिन ये काम बहुत ही ज्यादा खतरनाक था। क्यों खतरनाक था? एक तो जर्मनी को अभी ज्यादा पता नहीं है, नेजीज को अभी ज्यादा पता नहीं है, ठीक है, ये नहीं पता है कि ये बाकायदा पूरा प्रोग्राम चलाया जा रहा है यहूदियों को, यहूदी के बच्चों को बचाने के लिए, ठीक है। और बाकायदा आपको ये सब कुछ दिखाना था, पेपर वर्क सेटअप करने थे, और जो यहूदी यहां पे आ रहे हैं ब्रिटेन में, जो यहूदियों के बच्चे आ रहे हैं, उनके भी गलत पेपर्स दिखाने थे ना। आप समझ रहे हैं ना भाई। देखो जर्मनी को, नेजीज को यह पता नहीं है कि nicholas winton क्या कर रहे हैं, ठीक है। अब कोई भी ट्रेन अगर चेकोस्लोवाकिया से निकलती थी तो नेजीज जो है वो चेक करते थे, ठीक है। तो भाई पेपर वर्क में अगर यहूदी, अगर मान लो इनका पेपर चेक किया और उसमें ज्यूइश नेम्स होंगे तो जाहिर सी बात है ना नेजीज वहीं उठा के उनको ले जाएंगे। तो ये पेपर वर्क, गलत पेपर्स बनाए गए, nicholas winton ने गलत पेपर्स बनवाए ताकि बच्चों को ट्रांसपोर्ट किया जा सके। तो बहुत मुश्किल काम था। नौ रेल रोड्स बनवाई, रेलवेज को बाकायदा पूरा सेटअप करना, बहुत पैसा लगाया। अब यहां पे इनके बॉस कह रहे हैं कि ये सब क्या बकवास कर रहे हो, इस काम में कुछ नहीं रखा है, क्योंकि इनके बॉस चाहते थे, इनके बॉस का पूरा मनी माइंड था, वो चाहते थे कि निकोलस विंस्टन जो है वो वापस आ जाए, सब बकवास है। लेकिन ये पीछे नहीं हटे और काम करते रहे। अब दोस्तों ये काम इतना आसान नहीं था। एक तो था कि नेजी से कैसे बच के आए, दूसरा ये था कि फैमिलीज कैसे अडॉप्ट करेंगे। देखिए एक बार आप बच्चों को लंदन लेके आ गए, ठीक है, ब्रिटेन लेके आ गए, तो फैमिलीज भी आपको ढूंढनी है जो इन बच्चों को अडॉप्ट करे, ठीक है ना। तो बच्चों को अडॉप्ट करने के लिए आपको फैमिलीज, तो बाकायदा nicholas winton ने क्या किया कि फोटोज फैलाई यहां पे, ठीक है, फोटोज बांटी और ये पूरे ब्रिटेन में बांटी गई कि जो फैमिलीज इंटरेस्टेड हैं, है ना, वो अप्लाई कर सकती हैं एडॉप्शन के लिए। और दूसरी चीज है कि जब ट्रेन से जाती थी, जब चेकोस्लोवाकिया में ट्रेन गई, ठीक है, अब उन ट्रेन में इन बच्चों को भरना होता था, है ना। तो जो फैमिली होती थी, जो ज्यूइश पेरेंट्स होते थे, यहां पे मैं कुछ टेस्टिमनी सुन रहा था तो बताते हैं कि उस समय तो मैं छह साल का था और मुझे अपने माता पिता से अलग होना था और ब्रिटेन आता आना था। तो मेरी मम्मी जो है वो बहुत रोए जा रही थी, ठीक है, बहुत रोए जा रही थी, लगातार रोए जा रही थी, और मुझे ये नहीं समझ में आ रहा था कि मेरी मम्मी रो क्यों रही है, क्योंकि यहां पे एक छोटा सा बच्चा अपने मां बाप से अलग हो रहा है। और आपको बता दूं, आपको जान के बड़ा दुख होगा कि ये जो बच्चे हैं ना, ये अपने मां बाप से दोबारा कभी मिले ही नहीं, क्योंकि इनके मां बाप को हिटलर ने मार दिया था, ठीक है। मां बाप जो थे वो चाह रहे थे कि हम बचे ना बचे, बस हमारे बच्चे बच जाए। तो इसीलिए वो निकोलस विंस्टन के पास गए और उनसे बोला क्या इनको बचा लीजिए। तो बाकायदा ट्रेन से जाती और ट्रेन में इन बच्चों को भरा जाता और ये ब्रिटेन आती, समझ रहे हैं। लेकिन मां बाप जो है वो पीछे छूट जाते। अब ये दोस्तों बहुत वक्त तक चला, बहुत वक्त क्या, चार पांच महीने तक बहुत आ, कोशिश की, ठीक है, कि जितने बच्चों को हो सके हम निकाल लें। लेकिन फिर दोस्तों हम देखते हैं कि 1939 में, सितंबर 1939 आते आते हिटलर ने पोलैंड को इन्वेड कर दिया।
अब यहां पे लेटर्स लिखने बंद नहीं किए, लेटर्स लिखने बंद नहीं किए निकोलस विंटन ने। फ्रैंकलिन डी रूजवेल्ट को भी लेटर लिखा और बाकायदा बाद में निकोलस विंटन ने यह बताया कि हम 2000 बच्चों को बचा सकते थे और ज्यादा बच्चों को बचा सकते थे, लेकिन हम बचा नहीं पाए। फ्रैंकलिन डी रूजवेल्ट ने एक तरीके से अमेरिका ने पल्ला झाड़ लिया था इन सारी चीजों से, ठीक है, लेकिन ब्रिटेन ने कुछ भी हो, ठीक है, और ज्यादातर देशों ने, यूरोप के ज्यादातर देशों ने एक टाइम पे अपने बॉर्डर्स क्लोज कर दिए थे, लेकिन ब्रिटेन की अगर हम बात करें, ब्रिटेन ने अपने बॉर्डर्स खोले। उन्होंने बोला कि ठीक है बच्चों को आने दो। अब एक बार बच्चे जब ब्रिटेन में आए, ठीक है, जब लंदन में आए, तो यहां पे बताते हैं कि देखिए कुछ बच्चे तो ऐसे थे जिनको फैमिलीज ने अडॉप्ट कर लिया, लेकिन कुछ बच्चे ऐसे थे जिनको कोई अडॉप्ट नहीं करने आया, ठीक है। तो वो ऐसे प्लेटफॉर्म पे बैठे हुए थे, छोटे बच्चे 6 साल के, 4 साल के, 3 साल के, उनको क्या पता। आप तस्वीरें देखेंगे आपकी आंखों में आंसू आ जाएंगे, बड़े प्यारे प्यारे बच्चे लेकिन बैठे हुए हैं, उनके माँ बाप पीछे छूट गए, अब उनका कोई नहीं है। तो ऐसे ही एक मैं एक और टेस्टिमनी सुन रहा था, तो उसने इंटरव्यू में बताया कि मैं उस समय 4 साल का था और मैं बैठा हुआ था, ठीक है, मुझे कोई रेस्क्यू करने नहीं आ रहा था, कोई अडॉप्ट सॉरी कोई अडॉप्ट करने नहीं आ रहा था। तभी वहां से एक टैक्सी वाला आया, ठीक है, और एक टैक्सी वाला आया और उस टैक्सी वाले ने, हम 3 लोग बैठे हुए थे बक्से पे, ठीक है, और हम तीनों जो सब छोटे थे, ठीक है, कोई 6 साल का था, कोई 5 साल का था और मैं 4 साल का था। तो हम तीनों को, हम तीनों बैठे हुए थे बक्से पे अपने सामान में, और टैक्सी वाला आया और टैक्सी वाले ने हमसे बोला कि क्या बेटा तुमको भूख लगी है? तो हम लोग ने बोला हाँ। तो वो हम लोग को रेस्टोरेंट में लेकर वहां पे हमने खूब अच्छे से खाना खाया और उस टैक्सी वाले ने हमको अडॉप्ट कर लिया। उसका एक रूम का अपार्टमेंट था, लेकिन वो टैक्सी वाला हमको ले गया। और बताते हैं ये कि यहां पे गरीब लोग ज्यादा काइंड हैं। एक्चुअली में ज्यादातर लोगों को, ज्यादातर जो बच्चे थे उनको गरीबों ने अडॉप्ट किया था, समझ रहे हैं। तो ये बाकायदा छह सिक्स सिक्सटी नाइन चिल्ड्रंस, छह सौ सत्तर बच्चों को बचाया गया, और भी बच्चों को बचाया जा सकता था। फिर सितंबर 1939 आते आते, जैसा कि मैंने बताया कि हिटलर ने पोलैंड को इन्वेड कर दिया, चेकोस्लोवाकिया को जीत लिया और उसने फिर जर्मन प्रोटेक्टोरेट घोषित कर दिया। अब सब कुछ बंद, अब कोई रेस्क्यू काम नहीं हो सकता और कोई ट्रेन्स नहीं चल सकती। लेकिन ये जो काम किया ये कमाल का था। और उसके बाद फिर जब world war ii शुरू हुआ तब इन्होंने रॉयल एयरफोर्स ज्वाइन किया, अपनी सर्विस भी दी, निकोलस विंस्टन की बात करें। और जब world war ii खत्म हुआ, ठीक है, तो world war ii खत्म होने के बाद बहुत सारे देशों ने इनको ऑनर दिया। ब्रिटेन ने तो इनको नाइट किया ही किया, जो इनका हाईएस्ट ऑनर होता, हाईएस्ट अवार्ड होता, तभी इनके आगे सर लगा है। साथ ही साथ चेकोस्लोवाकिया ने अपना सर्वोच्च नागरिक सम्मान इनको दिया है और बहुत सारे ऑनर्स मिले इनको, ढेरों अवार्ड है। अवार्ड की गिनती अगर इतने इनको अवार्ड मिले हैं कि उसमें बाकायदा पूरी किताब लिखी जा सकती है। जो इन्होंने ट्रेन चलाई थी, जो इन्होंने ट्रेन चलाई थी बच्चों को बचाने के लिए 2009 में निकोलस विंटन के नाम से सेम वैसी ही ट्रेन चलाई गई। इतना ज्यादा इनका नाम है।
और भगवान ने इतना बड़ा इन्होंने काम किया तो भगवान ने इनको खूब दिया, खूब इज्जत दी और खूब पैसे दिए। और ये बिल्कुल ये जो काम है ये ह्यूमैनिटी का, ये ता उम्र करते रहे ये। आप ये देखिए किन किन लोगों को इन्होंने बचाया। उस समय लेस्ली बारूच ब्रेंट, जो कि उस समय सिर्फ और सिर्फ 5 साल की थी, इनको इन्होंने बचाया। अब ये बाद में क्या बनी, एक बहुत बड़ी मेडिकल साइंटिस्ट। अगर इनको नहीं बता, बचाते ये तो ये मेडिकल साइंटिस्ट नहीं बनती। बैरन डॉब्स और एफ डब्स, ये दोनों भाई थे, ठीक है, उस समय सिर्फ और सिर्फ 6 साल के थे। बाद में ये लोग बहुत बड़े पॉलिटिशियन बने, लेबर पार्टी के पॉलिटिशियन बने और मेंबर ऑफ पार्लियामेंट बने। हैल्बर्ट स्टॉम एक बहुत बड़े मैथमेटिशियन बने, 12 साल के थे उस समय ये। लैक्सोवा एक बहुत बड़ी साइंटिस्ट बनी, जेनेटिसिस्ट बनी। इसी मैथस्टीन ये एक आर्किटेक्ट बनी। गेर्डा मेयर ये पोएट बनी। कैरल रीश फिल्म मेकर बने। श्लेसिंगर एक कैनेडियन टेलीविजन जर्नलिस्ट और ऑथर बने। और ऐसे बहुत लंबी लिस्ट है, जिन, जिन बच्चों को इन्होंने बचाया वो बहुत बड़ी पोजीशन पे पहुंचे। तो ये है इंसानियत का काम। इंसानियत का काम हो तो कभी भी पीछे नहीं हटना चाहिए। और आज भी अब देखिए इनका, इन्होंने कितना बेहतरीन काम किया, रियल सुपर हीरो कि आज भी हम इनकी बात कर रहे हैं। और आज भी आप निकोलस विंस्टन इस पे आप सर्च करिए नेट पे, आपको हजारों आर्टिकल्स इनके ऊपर मिलेंगे। कमाल का काम, इनको हमेशा याद रखा जाएगा। स्वर्णिम अक्षरों में इनका नाम लिखा गया। 1 जुलाई 2015 को इनका देहांत हुआ। अब देखिए देहांत भी इनका कैसे हुआ, जो एक सबसे कहते हैं ना कि एक जो पेनलेस डेथ होती है, ठीक है, कि आप नींद में ही मर जाए, आपको पता भी नहीं चलेगा, है ना। बहुत सारे महान लोगों को जो बहुत अच्छा काम करते हैं, हमने देखा, हमने उनकी जब बायोग्राफी रिव्यू की थी, ठीक है, हालांकि उसका ऐसे हम प्रूव नहीं कर सकते, बट आपने ये देखा होगा कि जिन्होंने बहुत महान काम किए हैं, they died in their sleep. तो विंटन भी सोते सोते मर गए, ठीक है, अपनी नींद में ही इन्होंने अपने प्राण त्याग दिए। और ये एक सबसे बेहतरीन मौत मानी जाती है, एकदम शांति से, पता ही नहीं चलता कब मौत आ गई। जैसे कुछ मौत बहुत ही दर्दनाक होती है, ये नहीं, बिल्कुल शांति से। तो 2015 में इनका देहांत हुआ, 106 साल के थे ये, 106 साल के। और इनके इंटरव्यूज अवेलेबल हैं, आप जरूर देखिएगा। तो आई होप ये लेक्चर आपको पसंद आया होगा। खुश रहिए, पढ़ते रहिए। This is Siddhant Agnihotri signing off. एक और बात आपको बताना चाहता हूं कि जब world war ii खत्म हुआ, मतलब world war ii सॉरी शुरू हुआ, तो 250 बच्चों को भी कोई ट्रांसपोर्ट करने वाले थे। जो आखिरी ट्रेन थी वो 250 बच्चों को लाने वाली थी, लेकिन बदकिस्मती ये थी कि ट्रेन सब कुछ तैयार हो गया था, बच्चे तैयार हो गए थे, बस बैठने ही जा रहे थे ट्रेन में, वैसे ही world war ii शुरू हो गया। वैसे ही पोलैंड को इन्वेड कर दिया, चेकोस्लोवाकिया को इन्वेड कर दिया और 250 बच्चों के रजिस्ट्रेशन को कैंसिल कर दिया गया। वरना 250 बच्चे, ये आंकड़ा जो है ये 800 तक जाता। तो आई होप ये लेक्चर आपको पसंद आया होगा। खुश रहिए, पढ़ते रहिए। This is Siddhant Agnihotri signing.